हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आप सबों की पढ़ाई? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो इंग्लिश का जो तीन सेक्शन होता है, इंग्लिश को जिन तीन सेक्शंस में हम लोग बांट के पढ़ते हैं, जिसमें से एक सेक्शन होता है आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का सेक्शन, दूसरा ग्रामर, तीसरा वोकैब। ठीक है, तो इन दो सेक्शंस के बाद अर्थात रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का जो सेक्शन है और ग्रामर का जो सेक्शन है, अब उससे हम लोग बाहर निकलते हैं और आज हम लोग शुरू करते हैं वोकैब। ठीक है, तो vocabulary के सेक्शन में क्या-क्या हम लोगों को पढ़ने को मिलता है। Vocabulary के सेक्शन में या vocabulary के सेक्शन को चार पार्ट में हम लोग बांट के पढ़ते हैं। पहला synonyms, अर्थात समान अर्थ वाले शब्द, पर्यायवाची शब्द। दूसरा होता है आपका antonyms, जिसको हम लोग कहते हैं विलोम शब्द, विपरीतार्थक शब्द, अपोजिट मीनिंग वाले वर्ड्स। ठीक है, तीसरा होता है आपका ओ डब्ल्यू एस, अर्थात one word substitution. One word substitution जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं अनेक शब्दों के बदले एक शब्द। ठीक है, चौथा होता है आपका idioms एंड फ्रेजेस, जिसको हम लोग लोकोक्तियाँ, मुहावरे कहते हैं। तो इसमें लोकोक्तियाँ नहीं आती आपके SSC exam में, बट आपके SSC exam में idioms एंड फ्रेजेस जरूर आते हैं, मुहावरे जरूर से पूछे जाते हैं। ठीक है, चाहे आपका टीयर वन का एग्जाम हो, टीयर टू का एग्जाम हो, CGL की बात करें तो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पांचवा जो हमारा सेक्शन होता है वो होता है misspelt का। उसमें दो प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या तो चार ऑप्शन आपको जो दिए गए होते हैं उसमें से कोई एक वर्ड का स्पेलिंग करेक्ट होता है वो आपको फाइंड करना होता है, तो उसके इंस्ट्रक्शन में लिखा होता है करेक्टली स्पेल्ड वर्ड को आपको फाइंड करना है। ठीक है, या जो चार ऑप्शन आपको दिए होते हैं उसमें से किसी एक वर्ड का स्पेलिंग गलत होता है, उसको कहते हैं कि रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड को फाइंड करना है। ठीक है, तो टोटल ये पांच सेक्शन होते हैं, या हम लोग दूसरे शब्दों में कहें तो vocabulary का जो सेक्शन होता है उसको हम लोग पांच तरीके से बांट के अलग-अलग पार्ट में पढ़ना शुरू करते हैं। ठीक है, तो आइए आज के अपने इस क्लास की शुरुआत हम लोग वोकैब के सेक्शन में करेंगे। वोकैब के फर्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे synonyms, antonyms, समान अर्थ वाले शब्द और अपोजिट मीनिंग वाले शब्द। इनको हम लोग आज के इस क्लास में पढ़ना शुरू करेंगे। इनको पढ़ना शुरू करें उसके पहले हम आपको बताते चलें कि यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हमारे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। ठीक है, और इसके अलावा मंडे टू फ्राइडे में एवरीडे शाम में पाँच बजे हम लोगों का इंग्लिश का क्लास होता है।
और हम लोग मंडे टू फ्राइडे में जो कुछ भी पढ़ते हैं, जो कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं, ठीक है, इन सब का आपको क्लास का पीडीएफ नोट्स तो हम लोग प्रोवाइड कराते ही हैं आपको। साथ ही साथ आपको मंडे टू फ्राइडे में जो कुछ भी पढ़ाया गया होता है, जिस किसी भी सब्जेक्ट के, जिस किसी भी टॉपिक का, जहाँ तक का कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाया गया होता है, उतने पर बेस्ड आपको एवरी संडे एवरी संडे हम लोग प्रैक्टिस शीट भी अवेलेबल करवाते हैं। तो ये पीडीएफ और ये प्रैक्टिस शीट दोनों ही चीज़ें अवेलेबल हैं हमारे वेबसाइट पर और हमारे ऐप पर, दोनों जगहों पे। वहाँ पे जाके आप अपने आप को, खुद को निःशुल्क रजिस्टर कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर करें और उसके बाद आप SSC वाले सेक्शन में वहाँ पे चले जाएं। सभी वीडियोस के सारे पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाएंगे और सारे प्रैक्टिस शीट्स आपको वहाँ पे अवेलेबल होते हैं। ठीक है, चलिए तो अब आज के क्लास की शुरुआत हम लोग यहाँ से फटाफट करना शुरू करें। और सबसे पहले हम लोग आज पढ़ना शुरू करेंगे synonyms. ये synonyms क्या? समान अर्थ वाले शब्द, सेम मीनिंग वाले वर्ड, ठीक है, या जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं पर्यायवाची शब्द। ठीक है, चलिए तो अब यहाँ से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए इसको किस तरीके से हम लोगों को पढ़ना चाहिए। आप में से बहुत सारे बच्चों का ये कन्फ्यूज़न होता है, सर इतने सारे वोकैब हैं, हम लोग कैसे याद करें, synonyms हैं, antonyms हैं, ओ डब्ल्यू एस हैं, idioms एंड फ्रेजेज हैं, misspelt हैं, इतने सारे वोकैब को कैसे याद किया जाए। देखिए वोकैब को याद करने का द बेस्ट ऑप्शन है, द बेस्ट ऑप्शन है कि आप बार बार इनका प्रैक्टिस करें या आप कहीं भी किसी भी सोर्स से टेस्ट सीरीज लगाएं। ठीक है, और जितने भी टेस्ट सीरीज में आपके वर्ड पूछे गए होते हैं, जैसे मान लीजिए आज आपने कहीं से एक सेट लगाया, ठीक है, केवल इंग्लिश का भी लगा सकते हैं, फुल सेट लगाएं तो और बेहतर है। फुल सेट यदि आप लगाएंगे जिसमें चारों ही सब्जेक्ट आपको मिलेंगे, math, English, reasoning and G K G S, ठीक है, तो उससे क्या है कि ओवरऑल आपका डेवलपमेंट होगा। ठीक है, और जो भी सेट आप लगाते हैं उस सेट में जितने भी क्वेश्चन आपके गलत होते हैं, चाहे वो वोकैब का हो, चाहे वो क्लोज टेस्ट का हो, रीअरेंजमेंट का हो, ठीक है, या ग्रामर का हो, किसी भी तरीके का जो भी आपका क्वेश्चन गलत होता है उसको आप ज़रूर से एनालाइज करें। जैसे हम आपको इसके माध्यम से बताना चाह रहे हैं, जैसे मान लीजिए कोई एक कैंडिडेट है और वो क्वेश्चन नंबर वन बनाता है, उसका सही हो जाता है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू पे आता है, इसका मीनिंग उसको नहीं आता है। ये समस्या हम सबों के साथ होती है। या तो ये जो क्वेश्चन में वर्ड गिवन है हम लोगों को या तो इसका मीनिंग नहीं आता, या इसका मीनिंग आता है। जैसे यहाँ ऑब्लिगेटरी मान लीजिए इसका मीनिंग आपको आता है, तो ये जो चार ऑप्शन आपको गिवन है, इन चार ऑप्शंस में से किसी एक या दो का मीनिंग आता है, किसी दो या तीन का मीनिंग हम लोगों को नहीं आता।
ठीक है, कई बार ऐसा कंफ्यूजन होगा कि आपको दिखाई पड़ेगा कि इसके सेम मीनिंग वाले दो दो वर्ड आपको दिखाई पड़ेंगे। ऐसे वर्ड बहुत कम आते हैं, मेंस में ऐसे वर्ड बार बार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो मेंस की बात हम लोग मेंस के लिए करेंगे, टीयर टू की बात टीयर टू के क्लास में करेंगे। अभी हम लोग टीयर वन की बात करते हैं, तो टीयर वन में वैसे वर्ड आपको बड़े रेयर केस में देखने को मिलेंगे, शायद ही कभी किसी सेट में किसी सिटिंग में एक क्वेश्चन वैसे पूछे जाएं तो बड़ी बात है। ठीक है, अन्यथा वैसे आपको टीयर वन में दिखाई नहीं पड़ते। अब देखिए हम लोगों के साथ समस्या क्या होता है, जैसे ये सिंटिलेटिंग। ठीक है, अब सिंटिलेटिंग का मीनिंग हमें पता नहीं, अब पता ही नहीं है तो फिर ये क्वेश्चन हमारा छूट जाएगा। अब मान लीजिए जैसे ये पथेटिक, इसका मीनिंग संभवतः आपको आना चाहिए। अब यदि इसका मीनिंग आपको आता है तो अब आप इसके बाद चलते हैं पीटीफुल, मान लीजिए इसका मीनिंग आता है, मान लीजिए इनसिग्निफिकेंट मीनिंग नहीं आता है, क्यूरियस मान लीजिए आता है, डल का मीनिंग मान लीजिए नहीं आता है। यही सब समस्या हम सबों के साथ होती है। ठीक है, तो इसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप यकीन मानिए रेगुलर बेसिस पे डेली एक या दो सेट लगाइए। ठीक है, मान लीजिए किसी का इंग्लिश बहुत ज़्यादा वीक हो तो वो इंग्लिश का दिन भर में दो से तीन सेट लगा सकते हैं। ठीक है, और आपके जितने क्वेश्चन गलत होंगे, जैसे मान लीजिए कि आप पथेटिक का आंसर करते हैं, कोई भी एक ऑप्शन आप करेंगे, ए बी सी डी चारों में से कोई एक आंसर आप करेंगे, जो भी आंसर आप करेंगे वो यदि गलत हो गया, ठीक है, इनकेस यही होता है हम सबों के साथ, वो यदि गलत हो गया, जैसे आपके टेलीग्राम ग्रुप में डेली क्विज चलता है, वोकैब का क्विज चलता है शाम के सात बजे, आप में से बहुत सारे कैंडिडेट वहाँ पे ऑनलाइन होते हैं बट टेस्ट में अपीयर नहीं होते। एक फियर होता है, क्या फियर होता है भाई? एक प्रकार का फोबिया इसको कह सकते हैं कि हम यदि टेस्ट में अपीयर होंगे और मान लीजिए मेरे जितने क्वेश्चन अटेम्प्ट हम करेंगे सारे के सारे क्वेश्चन यदि गलत हो जाएं तो मेरा क्या होगा, पूरे ग्रुप वाले लोग देखेंगे इसको कुछ नहीं आता। इसमें शर्माने की जरा सी भी बात नहीं है, उसी के लिए हम यहाँ पे आपको एग्जाम्पल लेके बता रहे थे। तो मान लीजिए कि पथेटिक का आंसर कोई कैंडिडेट करता है ए, ठीक है, मान लीजिए उसने कर दिया ए और ऑप्शन नंबर ए उसका गलत हो गया, ओके ठीक है, कोई बात नहीं। अब आप आफ्टर टेस्ट जब आप इस सेट को लगा लेते हैं तो अब आप क्या करेंगे, इन चारों वर्ड का मीनिंग आप लिखिए, इन चारों वर्ड का मीनिंग आप एक कॉपी बनाइए, उसमें इन चारों वर्ड को लिखिए। अब आप में से बहुत सारे बच्चे फिर से कहेंगे सर इस प्रकार इस तरीके से तो यदि हम लोग चारों वर्ड का मीनिंग लिखते चले, अब मान लीजिए पथेटिक का मीनिंग भी नहीं आता है तो इसका मीनिंग भी यदि हम लिखते चले तब तो एक क्वेश्चन में पाँच पाँच वर्ड मिल जाएंगे और इस तरीके से तो बहुत सारे वर्ड हो जाएंगे, फिर हमारा वोकैब का सेक्शन इंप्रूव कैसे करेगा। देखिए हम आपको एक बात बताते चलें, आप यदि SSC के प्रीवियस ईयर पेपर को उठाकर देखेंगे सीरियसली यदि आप उसको एनालाइज करेंगे तो आप पाएंगे कि ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं, ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जो SSC में बार-बार रिपीट होते रहते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे पथेटिक लिखा है तो ये क्वेश्चन में पूछा गया है, आगे चल के ये हो सकता है कि पथेटिक आपके misspelt में मिल जाए, antonyms में मिल जाए, ओ डब्ल्यू एस में मिल जाए, idioms एंड फ्रेजेस में मिल जाए। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से यदि हम लोग बात करें तो मान लीजिए, कल्पना कीजिए कि टोटल वोकैब आपको 1000 दिखाई पड़ते हैं, ठीक है, कितने दिखाई पड़ते हैं? 1000। और यदि इस तरीके से आप हर एक ऑप्शन का मीनिंग लिखते चलेंगे, जिस किसी भी वर्ड का मीनिंग आपको नहीं आता है, इस तरीके से यदि आप इनिशियली मेहनत करेंगे तो शुरुआती अवस्था में आपको दिखाई पड़ेगा कि बहुत ज़्यादा टाइम आपको लग रहा है, ठीक है। लेकिन कुछ दिनों के प्रैक्टिस के बाद अब आप देखेंगे कि डेली यदि 10 क्वेश्चन के मीनिंग आप लिख रहे थे, जैसे यहाँ अभी आपको स्क्रीन पे 3 क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, तो यदि डेली आप ऐसे 10 क्वेश्चन के मीनिंग लिख रहे थे इनिशियली शुरू से, ठीक है, तो वो कई पेजेस में हो जाते हैं, 4-5 पेज भी हो सकता है। बट कुछ दिनों के बाद अब ऐसे 10 क्वेश्चन के जब आप मीनिंग लिखना शुरू करेंगे तो अब आप देखेंगे कि 5-6 पेज से घट के वो आ गया 2 पेज में। कुछ दिन और मेहनत करेंगे तो आप देखेंगे कि ये सिमट के आधे पेज का भी नहीं रहेगा, अर्थात मैक्सिमम वर्ड के मीनिंग अब आपको आते हुए रहेंगे। और बार-बार इस तरीके से सेट लगाने का बेनिफिट क्या होता है ये हम आपको समझाते चलें। देखिए, हम लोग जो कोई भी वर्ड याद करते हैं, जिस किसी भी वर्ड का मीनिंग लिख के हम लोग उसको रटते हैं, याद करते हैं, कुछ दिनों के बाद कॉमन समस्या है, हम सबों के माइंड से वो स्लिप कर जाता है, ठीक है, हम लोग उसको भूल जाते हैं। लेकिन जब आप इस तरीके से सेट को डेली बेसिस पे लगाएंगे तो इसमें आपका रिवीजन होता रहता है और रिवीजन होने के कारण आप इसको भूल नहीं पाते। बात समझ में आई? ठीक है, चलिए तो आइए अब इसी तरीके से इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हम लोग synonyms antonyms के क्वेश्चन को बनाना शुरू करें। तो अभी हम लोगों का जो स्लाइड खुला था वो था synonyms का, तो अभी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे synonyms का। जैसे यहाँ पे आइए, ऑब्लिगेटरी। ऑब्लिगेटरी का मीनिंग क्या होता है, सबसे पहले इसके ऑप्शन को जरा देख लीजिए, और आप में से जिस किसी भी कैंडिडेट को आता हो तो वो आंसर कर सकता है। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1, तो क्वेश्चन नंबर 1 लिख के आप नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर कर सकते हैं। जितने भी वर्ड के मीनिंग आपको आते हों आप उसको आंसर कर सकते हैं। आंसर करने का तरीका क्या होगा आपका, तो वीडियो को आप पॉज कर दीजिएगा, इसका आंसर कर दीजिएगा, ठीक है। और फिर आंसर करने के बाद या आप में से किसी को हेजिटेशन हो कि भाई आ, कमेंट बॉक्स में लिखेंगे यूट्यूब पे तो पता नहीं कितने लोग देखेंगे, नहीं देखेंगे, हेजिटेशन होगा, ठीक है। तो इस हेजिटेशन से शर्माने की, हिचकिचाने की कोई ज़रूरत आपको नहीं, एकदम ओपन रहिए, ठीक है। क्योंकि जो भी आपको देखेगा, एनालाइज करेगा, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। हम लोग यहाँ पे आते हैं सिर्फ और सिर्फ अपने इम्प्रूवमेंट के लिए, ठीक है। तो जो हेजिटेशन को त्याग देगा, रिजल्ट उसी का होता है, ठीक है। शर्माने वाले लोगों का फिर कुछ होता नहीं है। तो पहले तो आप हेजिटेशन को छोड़ दीजिए। दूसरी बात, यदि फिर भी आप में हिम्मत नहीं है, ऐसे कुछ बच्चे होते हैं कि हम चाहे जितना उसको वार्म अप कर दें, उसको चाहे जितना इनकरेज कर दें, लेकिन उसका हेजिटेशन जाएगा नहीं, ठीक है। वो कमेंट बॉक्स में पब्लिकली कुछ भी लिखेगा नहीं। तो उसके लिए भी सोल्यूशन है। क्या सोल्यूशन है? आप यहाँ पे क्वेश्चन का नंबर डाल लीजिए, ठीक है। एक कॉपी ले लीजिए, उस कॉपी में क्वेश्चन का नंबर डाल लीजिए, और जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है ए, तो आप लिख लीजिए ए, क्वेश्चन नंबर टू का बी तो आप लिख लीजिए बी, क्वेश्चन नंबर थ्री का सी तो आप लिख लीजिए सी, क्वेश्चन नंबर फोर का डी तो आप लिख लीजिए डी। और फिर वीडियो को पॉज करके, ठीक है, और फिर जब हम इसको एक्सप्लेन कर देते हैं तब आप इसके आंसर को अपने कॉपी वाले आंसर से मैच कराइए, ठीक है। बात समझ में आई? चलिए, तो यहाँ पे आए हम लोग ऑब्लिगेटरी। ऑब्लिगेटरी क्या होता है भाई? जो एकदम कंपलसरी हो, जो एकदम कंपलसरी हो, जिसको आप छोड़ नहीं सकते, करना ही होगा, बाध्यता, मजबूरी, विवशता। रेकलेस, रेकलेस क्या होता है भाई? केयरलेस, लापरवाह। यूजलेस, जिसका कोई यूज नहीं हो, अनुपयोगी। अग्रेसिव क्या होता है? आक्रामक। मैंडेटरी क्या होता है? फिर वही बात, मैंडेटरी जो एकदम मैंडेटरी है, करना ही है, अनिवार्य है, बाध्यता है, ठीक है। तो हम लोगों को synonyms करना था, तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या बनेगा? वन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। ये देखिए सेंटिलेटिंग क्या होता है भाई? साइनी, चमकीला, चमकदार, भड़कीला। आ जाइए ऑप्शन देखें, ग्लिटरिंग, चमक आ, चमकता हुआ, चमकना, ठीक है। ब्राइट, बोरिंग, उबाऊ। स्टिंगिंग, स्टिंग मतलब बदबूदार, ठीक है, बदबूदार। फ्लैटरिंग, फ्लैटरिंग क्या होता है भाई? ये होता है चापलूसी, ठीक है, चापलूसी, झूठी प्रशंसा। तो अब इसका आंसर क्या बनेगा? क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बनेगा हमारा ग्लिटरिंग। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में, पथेटिक। पथेटिक क्या होता है? मिजरी। क्या होता है? मिजरी, ठीक है। मिजरी मतलब क्या होता है? जो एकदम दयनीय अवस्था में हो, बुरे कंडीशन में हो। ये क्यूरियस का मतलब होता है एक्साइटेड, उत्सुक, जानने के लिए, इनक्विजिटिव। ये सारे वर्ड जितने भी हम बोल रहे हैं ये सारे के सारे आपके SSC में बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं, ठीक है। नेक्स्ट, ये डल, डल का मतलब क्या होता है? नीरस, उदास, बोरिंग। पीटीफुल, दयनीय, दुखी।
इनसिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट क्या होता है? महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट। इनसिग्निफिकेंट मतलब ट्रिवियल, तुच्छ, साधारण, महत्वहीन। अब इसका आंसर क्या बनेगा? तो पथेटिक का आंसर बन जाएगा पीटीफुल, पथेटिक का पीटीफुल। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए पेनिटेंस क्या होता है? फुल ऑफ पश्चाताप, फुल ऑफ रिमोर्स, पश्चाताप से भरा हुआ, अफसोस, दुख, पश्चाताप। एडमायरेशन क्या होता है? प्रशंसा। पेशेंस, धैर्य। मिजरी वही जो अभी थोड़ी देर पहले बता रहे थे, मुसीबत, दुख। रिपेंटेंस, रिपेंट का मतलब भी होता है पश्चाताप करना, अफसोस करना, दुख का इजहार करना। तो इस क्वेश्चन का synonyms क्या बनेगा? क्वेश्चन नंबर फोर का synonyms बनेगा ऑप्शन नंबर डी। क्या बनेगा? Option number D. Next implore, implore का मतलब होता है रिक्वेस्ट करना, अर्ज करना, विनती करना, ठीक है। कमांड, कमांड का मतलब क्या होता है? आदेश देना, ऑर्डर देना। प्लीड, प्लीड का मतलब क्या होता है? तर्क देना, बहाना करना। ऑनर, सम्मान। रिफ्यूज, इनकार करना, ठुकराना, किसी काम को करने से मना कर देना, डिनाई करना। तो रिक्वेस्ट करने का synonyms क्या बनेगा भाई? रिक्वेस्ट किए मतलब क्या किए? प्लीड, तर्क देना, रिफ्यूज होगा नहीं, ऑनर होगा नहीं, ये दोनों ऑप्शन कैंसिल हो गए। अब क्या बनेगा? कमांड, ठीक है। नेक्स्ट, रिक्वेस्ट भी एक प्रकार का कमांड ही होता है। कमांड तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहले ऑर्डर, जैसे कि हम लोगों ने वॉइस में पढ़ा था, नरेशन में पढ़ा था, सेंटेंस तीन प्रकार के थे, ऑर्डर तीन प्रकार के होते हैं। पहला पॉजिटिव, जिसको हम लोग सिंपली ऑर्डर कहते हैं, कमांड कहते हैं। दूसरा नेगेटिव, जिसको हम लोग प्रोहिबिशन भी कहते हैं, रेस्ट्रिक्शन भी कहते हैं। तीसरा होता है रिक्वेस्ट, ठीक है। नेक्स्ट ग्लोरियस, ग्लोरियस क्या होता है? शानदार, शानदार, भव्य, बहुत बढ़िया। स्प्लेंडेड, ये भी होता है शानदार। इनॉर्मस, जो साइज में बहुत बड़ा हो, ह्यूज, जिगेंटिक। अनयूजुअल, असामान्य, यूजुअल होता है सामान्य, अनयूजुअल असामान्य। जेंटल मतलब विनम्र, पोलाइट, ठीक है, सिविलाइज्ड। अब इसका आंसर क्या बनेगा? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बनेगा हमारा स्प्लेंडेड, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए रिवियर, रिवियर क्या होता है भाई? किसी का सम्मान करना, रेवरेंस, डिफरेंस। रेवरेंस डिफरेंस भी आपके एग्जाम में बार बार पूछा जा चुका है, ठीक है, कई बार पूछा है। तो ये ऐसे वर्ड हैं जो बार बार रिपीट होते रहते हैं, तो इनको आपको याद रखना होगा। रेस्पेक्ट करना, सम्मान करना। एंजॉय, आनंद, ये तो आप जानते हैं। कंडेम क्या होता है भाई? किसी का निंदा करना, आलोचना करना। रिपीट मतलब क्या करना? दोहराना, पुनरावृत्ति करना। तो अब रेवरी का आंसर क्या बन जाएगा? Option number A, respect. Next prevent, देखिए प्रिवेंट को हम लोगों ने प्रेपोजिशन के फर्स्ट क्लास में भी पढ़ा था, सेकंड क्लास में भी इसके बहुत सारे क्वेश्चन को हम लोगों ने प्रेपोजिशन पार्ट टू में भी सॉल्व किया था, ठीक है। तो prevent from, prevent someone from doing something, ऐसा हम लोगों ने पढ़ा था। प्रिवेंट के साथ क्या आता है? फ्रॉम आता है। प्रिवेंट का मतलब क्या होता है? रोकना, मना करना।
कंस्ट्रक्ट मतलब बनाना, ठीक है। अवॉर्ट मतलब हटाना, टालना। अलाउ परमिशन देना, स्वीकृति देना, ठीक है। प्रोवोक मतलब उकसाना, भड़काना, उत्तेजित करना। चलिए अब प्रिवेंट का आंसर क्या बनेगा भाई? प्रिवेंट क्या था? प्रिवेंट क्या था हमारा? रोकना। अब रोकना से रिलेटेड क्या है? प्रोवोक है नहीं, अलाउ है नहीं, कंस्ट्रक्ट है नहीं, एक ही आंसर बचा अवॉर्ट, हटाना, टालना। तो जिस चीज़ को हम लोग मना करते हैं उसको क्या करते हैं? किसी तरीके से रोकने का प्रयास करते हैं, टालते हैं, छोड़ो, हटाओ, जाने दो। एक्नॉलेजमेंट, जैसे कभी-कभी आप कहीं कोई फॉर्म भरते होंगे तो आप देखते हैं कि उसमें छोटा सा एक एक्नॉलेजमेंट होता है, ठीक है। या आप कहीं जाते हैं उसको सबमिट करते हैं तो आपको एक छोटा सा एक्नॉलेजमेंट दिया जाता है। एक्नॉलेजमेंट क्यों दिया जाता है? एक्नॉलेजमेंट इस बात को सत्यापित करने के लिए, प्रूफ करने के लिए, स्वीकृत करने के लिए प्रमाण के तौर पे दिया जाता है कि आपने वो डॉक्यूमेंट वहाँ पे जमा कर दिया। बात समझ में आई? यानी कि आपने वो काम सबमिट किया, जो भी आपको प्रोजेक्ट जमा करना था उसको सबमिट किया, इसका आपको क्या मिला? एक्नॉलेजमेंट, पावती, ठीक है। तो ये है कंफ्यूजन। कंफ्यूजन आपको पता ही है। कंपनसेशन मतलब क्या होता है? क्षतिपूर्ति, मुआवजा। एलिमिनेशन मतलब बाहर कर देना, निकाल देना, हटा देना। कंफर्मेशन मतलब सत्यापन, पुष्टि। तो एक्नॉलेजमेंट किस लिए दिया जाता है? इसी काम के लिए दिया जाता है। तो इस एक्नॉलेजमेंट का synonyms क्या बनेगा? कंफर्मेशन, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ से आगे बढ़े, प्रोडिगल। प्रोडिगल क्या होता है भाई? प्रोडिगल होता है खर्चीला, मितव्ययी, जो फालतू का खर्चा करे। जैसे आपके पास एक फ़ोन है, ठीक है, लेकिन आपने देखा कि कोई नया मोबाइल लॉन्च हो गया किसी कंपनी का, एक्स वाई जेड किसी भी कंपनी का, आपके पास जो पहले से मोबाइल है इससे थोड़ा सा ज़्यादा फीचर उसमें है, आपको लगा नहीं दिखने में लुक इसका बढ़िया है, फीचर्स इसके बढ़िया है, एक काम करते हैं ये मोबाइल हटाओ अब नई वाली खरीद लो, ठीक है। तो आपको नई मोबाइल की कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी आपने खर्च कर दिया, ठीक है। जहाँ दस रुपया खर्च करना चाहिए वहाँ बीस रुपया खर्च करें, ठीक है। तो इस प्रकार के लोगों को क्या कहते हैं? मितव्ययी, फालतू खर्च करने वाले। यही है प्रोडिगल। ट्रिवियल क्या होता है? साधारण, तुच्छ, महत्वहीन, ठीक है, इनसिग्निफिकेंट। एक्स्ट्रावेगेंट क्या होता है? ज़्यादा खर्च करने वाला, खर्चीला। हम्बल, विनम्र, पोलाइट। एरोगेंट, जिद्दी, हठी। अब इसका प्रोडिगल का आंसर क्या बनेगा? प्रोडिगल का आंसर हो गया option number C, extravagant. Fury क्या होता है भाई? गुस्सा, बहुत ज़्यादा गुस्से में होना। जैसे कोई कोई गुस्सा होता है जिसको हाई बीपी वगैरह का प्रॉब्लम हो, तो देखिएगा उसको जब गुस्सा होता है तो चेहरे, गुस्से से उसका चेहरा जो है लाल पीला होने लगता है, ठीक है। ही इज़ इन फ्यूरी, वो गुस्से में है। सिन क्या होता है? धार्मिक पाप। एंगर गुस्सा, रिस्क जोखिम, क्राइम आपको पता ही है, ठीक है। तो चलिए ये आसान सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर बन गया anger A, anger option number C. Solitary क्या होता है भाई? अकेलापन, तन्हाई। सॉलिटरी अकेलापन, तन्हाई। ये सिंगुलर मतलब एक, स्प्लेंडेड अभी हम लोग पढ़े थे, शानदार, बढ़िया।
स्टबर्न, स्टबर्न क्या होता है भाई? जिद्दी, हठी। अब ये स्टबर्न और ये एरोगेंट, ये दोनों एक दूसरे का synonyms हैं, ठीक है। सेंसिबल भावुक, ठीक है, सेंसिटिव। तो अब सॉलिटरी का हमारा synonyms क्या बनेगा? synonyms बनेगा option number A, option number A, ठीक है। इसी तरीके से आपको इनको याद रखना होता है। और इसके साथ ही साथ जब हम लोग एग्जाम के बाद फिर कभी मिलेंगे तो वहाँ पे हम लोग सीखेंगे कि इन सारे वर्ड्स को किस तरीके से आप किसी भी चीज़ से रिलेट करके लंबे समय तक बिना रट्टा मारे हुए कैसे याद रख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो फिलहाल हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए फटाफट हम लोग मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन करने का प्रयास करते हैं, ताकि इसमें से शायद कोई भी वर्ड यदि आपके एग्जाम में टैली करे तो आपसे वो क्वेश्चन सर्टेनली बनना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे एक्सपेंसिव महंगा, सोबर सिसकना या दुखी। जब आप रोते हैं सिसकते हैं कब? जब आप दुखी होते हैं, ठीक है। तो इसका एक मीनिंग रोना भी होता है। जेंटल विनम्र, पोलाइट, सिविलाइज्ड, डियर मतलब महंगा, माइल्ड मीन्स थोड़ा सा, माइल्ड मीन्स थोड़ा सा, थोड़ा बहुत, या माइल्ड का मीनिंग होता है, दूसरा मीनिंग भी होता है कमजोर। तो एक्सपेंसिव का क्या बनेगा? डियर, खर्चीला, महंगा। रिटेन मतलब किसी चीज को बनाए रखना, धारण करना। डिस्ट्रॉय बर्बाद कर देना। कन्वे मतलब किसी को समझाना, कन्विंस करना। गेन मतलब प्राप्त करना, लाभ। मेंटेन बनाए रखना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या बनेगा? रिटेन का हो गया मेंटेन। अब ये इरुडाइट क्या होता है? इरुडाइट होता है स्कॉलर। इरुडाइट मतलब स्कॉलर, पढ़ा लिखा व्यक्ति, विद्वान, ठीक है। लर्न्ड, लर्न्ड का मतलब भी वही होता है, पढ़ा लिखा विद्वान। फैशनेबल मतलब आप समझते ही हैं फैशन। स्ट्रॉन्ग मतलब मजबूत। इलिटरेट मतलब अनपढ़, अशिक्षित। तो आंसर क्या बनेगा? इरुडाइट का बनेगा लर्न्ड, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। वायलेंट क्या होता है भाई? तो वायलेंट हिंसात्मक, ठीक है। काइंड दयालु, आ, काम, काम का मतलब होता है शांत। माइल्ड मतलब वही कमजोर। अग्रेसिव आक्रामक। तो वायलेंट जो जानवर होते हैं, जो हिंसात्मक जानवर हैं, वो कैसे होते हैं? तो आक्रामक होते हैं। जैसे अभी रसिया की बात कर लीजिए, तो रसिया भी देख रहे हैं यूक्रेन में लगातार वायलेंट होता चला जा रहा है, जम के बमबारी हो रही। तो वायलेंट का आंसर क्या बनेगा? अग्रेसिव। डेफिशिएंसी क्या होता है? किसी चीज़ की कमी। जैसे हम सबों में जो शहरी क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं, मुख्य रूप से शहरी क्षेत्र में रहने वाले, चाहे मेल हो फीमेल हो, किसी एज ग्रुप के लोग हों, उनमें बेसिकली देखिएगा विटामिन डी की कमी पाई जाती है, विटामिन डी की कमी पाई जाती है, ठीक है। कई लोगों में हीमोग्लोबिन की कमी होती है, खून की कमी होती है, वगैरह वगैरह। तो डेफिशिएंसी क्या है? कमी। एबंडेंस प्रचुरता, अधिकता, पर्याप्तता। इफिशियंसी योग्यता।
सफिशियंसी ये भी है पर्याप्तता, ठीक है। इनएडिक्वेसी मतलब अपर्याप्त, ठीक है। इन अबंडेंट, तो हम अब हमारा इसका आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, अबंडेंस, ठीक है। सॉरी डिफिशियंसी था तो डिफिशियंसी मतलब, अ, कमी था, तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 में, कैटेस्ट्रोफिक क्या होता है? जैसे आप देखिए रसिया जो है, अ, यूक्रेन पे जो लगातार बमबारी कर रहा है, तो ये कैसा विध्वंसक, कैसा है? विध्वंसक। तो कैटेस्ट्रोफिक क्या होता है? विध्वंसक, विनाशकारी। टफ मतलब कड़ा, मजबूत। डिजास्ट्रस ये भी होता है विध्वंसक, विनाशकारी। मिस्टीरियस रहस्यमयी। डेलिकेट विनम्र, डेलिकेट नम्र, विनम्र, कोमल, ठीक है, नाजुक। तो इसका आंसर क्या बनेगा? इसका synonyms करना था, इसका आंसर बनेगा डिजास्ट्रस, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, प्रेफर्ड। प्रेफर का मतलब क्या होता है? किसी को ज्यादा तरजीह देना, वरीयता देना, ठीक है। अडोर, अडोर क्या होता है भाई? किसी को अलंकृत करना, सजाना, संवारना, श्रृंगार करना। फियर मतलब भय, ये पता ही है। फेवर आपको पता ही है। कंपेयर मतलब तुलना करना, ये आपको पता ही है। तो प्रेफर का आंसर आप खुद से कर सकते हैं। प्रेफर का क्या बनेगा? फेवर्ड। अब ये देखिए ओवेशन, ओवेशन क्या होता है? अप्लॉज, प्रशंसा करना, किसी का तारीफ करना, प्रशंसा करना। क्रिएशन मतलब किसी चीज को बनाना, क्रिएट करना। प्रिपरेशन तैयारी। अप्लॉज क्या होता है? ये भी होता है प्रशंसा। अप्लॉड, अप्लॉज, ओवेशन, इन सब का मीनिंग एक ही होता है, प्रशंसा करना। सेंसर, सेंसर का मतलब क्या होता है? किसी चीज को क्रिटिसाइज करना, निंदा करना, किसी चीज की आलोचना करना, ठीक है। चलिए अब आप में से कुछ बच्चों के मन में आ सकता है सर सेंसर बोर्ड भी तो होता है, वो सेंसर एस ओ होता है, ठीक है, एस ओ, बाकी सारी चीजें वही रहेगी, C E N S O R E censor, ठीक है। तो चलिए उसकी चर्चा हम लोग बाद में करते हैं। अभी सेंसर, इसका मतलब क्या है? क्रिटिसिज्म करना, निंदा करना, आलोचना करना। तो अब इसका आंसर क्या बनेगा? ओवेशन का क्या बनेगा? अप्लॉज। नेक्स्ट आगे चलते हैं, कॉर्डियल। कॉर्डियल का मतलब होता है, अ, मित्रता पूर्वक, ठीक है, फ्रेंडली। अब फ्रेंडली जो चीजें होगी उसमें क्या होगा? एक दूसरे के लिए सम्मान होगा, एक दूसरे के लिए गर्मजोशी होगा, ठीक है। कोल्ड, कोल्ड का मतलब क्या होता है? ठंडा, शांत, या इसको कहते हैं निस्तेज, ठीक है, डल। वार्म का मतलब गर्म, गर्मजोशी। रूड, रूड का मतलब क्या होता है भाई? जैसे हम लोग कहते हैं किसी इंसान को अगर कोई तरीका नहीं है काम करने का, बात करने का, कहते हैं गंवार है, रूड है, ठीक है। हार्ड, हार्ड का मतलब क्या होता है? कठोर, ठीक है, मजबूत। तो इस कॉर्डियल का आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा वार्म। अब आप में से कुछ बच्चों का आंसर आ सकता है सर रूड क्यों नहीं गा? अब देखिए ये क्या है, कॉर्डियल क्या है? पॉजिटिव वर्ड है। ये क्या है? नेगेटिव वर्ड। ये क्या है? नेगेटिव वर्ड, ठीक है। ये क्या नेगेटिव, तो पॉजिटिव पॉजिटिव उठाइए डाल दे इसे। कई बार इस तरीके से भी आपके आंसर पूछे जाते हैं।
इस तरीके से क्वेश्चन आपको दिया रहेगा और इसी तरीके से आपको आंसर करना होता है, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए डिसहार्टेंड, ठीक है, डिसहार्टेंड। सबसे पहले इसके ऑप्शन की तरफ आते हैं। डिसग्रेस्ड, ग्रेस क्या होता है? किसी की कृपा। डिसग्रेस मतलब किसी की कृपा नहीं मिलना, किसी का श्राप मिलना, क्रिटिसिज्म मिलना, आलोचना मिलना, बुराई मिलना, किसी से अपमानित होना, ठीक है। डिप्रेस्ड क्या होता है भाई? तो दबा हुआ होना, ठीक है, डिप्रेस्ड दबा हुआ होना, डिसअपॉइंटेड होना, फ्रस्ट्रेट होना। डिसलाइक क्या है? तो लाइक होता है पसंद, डिसलाइक मतलब नापसंद, ठीक है। हेट्रेड, डिसगस्टेड क्या होता है? उबा हुआ होना। डिसगस्टेड क्या होता है? उबा हुआ होना। डिसगस्ट का मतलब किसी चीज़ से बोर हो जाना, ठीक है। अब डिसहार्टेंड, डिसहार्टेंड का मीनिंग क्या होता है? तो डिसहार्टेंड, हार्टेंड क्या होगा पहले? हार्टेंड मतलब ये हार्ट है, हार्ट में लग गया ईडी, हार्टेंड, ठीक है। हार्टेंड का मतलब क्या हुआ? चोटिल, जख्मी, घायल। डिसहार्टेंड उसका मीनिंग भी ऐसा ही होता है। अब इसका आंसर क्या बनेगा? तो आंसर बनेगा डिसग्रेस्ड। तो आप किसी व्यक्ति से या किसी व्यक्ति को क्या करते हैं, आ, मतलब जैसे आप किसी को डिसहार्टेंड करते हैं, मीनिंग कि आपने उसको ह्यूमिलिएट कर दिया, ठीक है, आपने उसको अंडरमाइन कर दिया, ठीक है, अंडर एस्टिमेट किया, आपने उसको नीचा करके दिखा रहे हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड एक ही वर्ड है डिसग्रेस्ड, ठीक है। नेक्स्ट जुवेनाइल क्या होता है भाई? तो ऐसे बच्चे जो 18 वर्ष की उम्र से कम के होते हैं, ठीक है, उनको हम लोग कहते हैं जुवेनाइल। 13 के हों, 12 के हों, 11 के हों, ठीक है। तो 13 से लेके 18 के नीचे तक के बच्चों को हम लोग कहते हैं जुवेनाइल, ठीक है। अब जुवेनाइल बच्चे कैसे होते हैं? मैच्योर नहीं होते हैं, ठीक है। मैच्योरिटी का एक लिमिट क्या माना गया? तो 18 साल, ठीक है। यहाँ पे आ मैच्योर परिपक्व, वाइज चालाक, इंसेन, इंसेन होता है पागल, सनकी, चाइल्डिश बचपना। तो अब इसका आंसर क्या बनेगा? इसका आंसर क्या बनेगा? तो इसका आंसर बनेगा चाइल्डिश, ठीक है। रिपॉक्सन क्या होता है भाई? तो रिपॉक्सन का ये ये होता है किसी चीज़ का प्रभाव। क्या होता है? प्रभाव, इफेक्ट, प्रतिक्रियात्मक जो होता है, रिएक्शन के तौर पे किसी चीज़ का जो प्रभाव होता है उसको हम लोग कहते हैं रिपॉक्सन, ठीक है। जैसे गांधी जी ने क्या कहा था कि यदि कोई तुम्हें एक थप्पड़ मारे तो एक गाल में, तो तुम दूसरा गाल भी दे दो, ठीक है, जबकि ऐसा होता नहीं है। हम लोगों ने यह भी सुना था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ठीक है। तो आप खून दीजिएगा, उसके बदले में आपको क्या मिलेगा? आज़ादी मिलेगा। तो वो क्या है? रिपक्शन, ठीक है। रिएक्शन, रिएक्शन आप जानते हैं प्रतिक्रिया, रिमाइंडर मतलब याद दिलाना, रीअरेंजमेंट मतलब फिर से उसको अरेंज करना, व्यवस्थित करना। रिकलेक्शन मतलब फिर से कलेक्ट करना, पुनर्गठन करना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या बनेगा? क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए बनेगा। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं हम लोग। अब आगे चलते हैं सेक्रेड। सेक्रेड क्या होता है? पवित्र। सेक्रेड क्या होता है? पवित्र, ठीक है। होली ये भी होता है पवित्र। प्रेशस कीमती, जैसे हीरा मानिक, ये चीजें कैसी होती है? तो ये कीमती होती है। स्कार्स, विरल, वैल्यूड जिसका कीमत हो, ठीक है। तो सेक्रेड का आंसर क्या बनेगा? होली। ये वियरी क्या होता है भाई? तो वियरी होता है थकावट से भरा हुआ, full of tiresome, full of tiresome, ठीक है। रेस्टलेस, रेस्टलेस कहिए या रिलेंटलेस कहिए, इन दोनों का मीनिंग होता है अथक, जो थकता नहीं हो। टची मतलब छूने वाला, ठीक है, या जो जल्दी प्रभावित करता है। इफेक्टिव, लाइवली जीवंत, ठीक है। एग्जॉस्टेड, एग्जॉस्टेड क्या होता है भाई? तो थका हुआ, थक के चूर चूर हो जाना, ठीक है, एग्जॉस्ट। तो वियरी का आंसर क्या बनेगा? एग्जॉस्टेड। अगला क्या है? एक्यूरेट। एक्यूरेट क्या है भाई? तो एक्यूरेट मतलब सही सही। अब ये कैपेबल, कैपेबल का मतलब क्या होता है? योग्य। प्रिसाइज संक्षिप्त, ठीक है। कॉम्पैक्ट, कॉम्पैक्ट भी संक्षिप्त होता है, साइज में छोटा, कॉम्पैक्ट में साइज में छोटा। एरोनियस क्या होता है? फुल ऑफ एरर्स, गलतियों से भरा हुआ, त्रुटिपूर्ण, दोषपूर्ण। आंसर क्या बनेगा? एक्यूरेट का आंसर बनेगा प्रिसाइज, क्योंकि कोई भी चीज जब आप प्रिसाइज वे में करते हैं, कंक्लूड करते हैं, उसको छोटे में करके बताते हैं, तो एकदम एग्जैक्ट चीज़ों को आप बताने का प्रयास करते हैं। जैसे हम लोग प्रेसिस या समरी जो लिखते हैं तो उसमें हम लोग क्या करते हैं? एक्यूरेट, एकदम उसका जो कंक्लूजन होता है, एक्यूरेट बातें, जो मुख्य बातें कही गई, सिर्फ उसी की चर्चा हम लोग वहाँ पे करते हैं, ठीक है। तो इस एक्यूरेट का आंसर क्या बनेगा? प्रिसाइज, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। अफ्लुएंट, अफ्लुएंट क्या होता है? Wealthy people, well off, rich people, ठीक है, जो संपन्न हो चीज़ों से, धन से, संपत्ति से, उसको कहते हैं अफ्लुएंट। हॉस्टाइल, हॉस्टाइल का मतलब क्या होता है? हॉस्टाइल का मतलब होता है अपोनेंट, मतलब शत्रुता, हॉस्टिलिटी, शत्रुता, ठीक है। एंटागोनिस्टिक। इम्प्रोवाइज्ड क्या होता है? इम्प्रोवाइज्ड होता है किसी को गरीब बनाना, क्या बनाना? गरीब बनाना, ठीक है, चाहे धन के मामले हो में हो, नॉलेज के मामले में हो, या जिस किसी भी मामले में हो। तो टू मेक समवन और समथिंग पुअर इन स्टेट और क्वालिटी, ठीक है। नेक्स्ट ऑथेंटिक क्या होता है भाई? वैधानिक। ऑथेंटिक क्या होता है? वैधानिक। प्रॉस्पेरस क्या होता है? संपन्न, समृद्धि, संपन्नता, फ्लरिश, ठीक है। तो अब अफ्लुएंट का आंसर क्या बन जाएगा? अफ्लुएंट का आंसर बनेगा synonyms के रूप में प्रॉस्पेरस। थ्राइव, थ्राइव का मतलब ये होता है उन्नति करना, जैसे हम लोग सुनते हैं दिन दुगना रात चौगुना उन्नति करना, ठीक है। तो यह है थ्राइव, थ्राइव का मतलब उन्नति करना। क्रेव, क्रेव का मतलब होता है किसी चीज को पाने का strong desire, strong desire.
श्रिंक, श्रिंक का मतलब होता है सिकुड़ना, और ऐसा ही एक और वर्ड यूज हम लोग करते हैं shrivel, S H R I E V E L, shrivel. Shrivel क्या होता है भाई? सिकुड़ना, ठीक है। लैंग्वेज, लैंग्वेज क्या होता है? सुस्त, आलसी, इनएक्टिव। फ्लरिश ये भी होता है उन्नति करना, ठीक है, प्रॉस्पेरस। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? थ्राइव का फ्लरिश, ठीक है। असॉल्ट अटैक होता है, असॉल्ट का मीनिंग आक्रमण, ठीक है। एंजाइटी दुख या चिंता। अलीबी क्या होता है भाई? अलीबी होता है एब्सेंट, अलीबी मीन्स अनुपस्थित, एब्सेंट। अटैक पता ही है, एंगर आपको पता ही है। तो असॉल्ट का आंसर क्या बन जाएगा? अटैक, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए सोलेम, सोलेम क्या होता है भाई? सोलेम का मतलब होता है सीरियस, गंभीर, ठीक है, सीरियस गंभीर। इग्नोरेंट क्या होता है? अनभिज्ञ, अनजान। ऑर्डिनरी क्या होता है? सामान्य, ट्रिवियल, ठीक है, नॉट सिग्निफिकेंट, इनसिग्निफिकेंट। ये सीरियस, सीरियस मतलब गंभीर। फ्यूरियस, फ्यूरी क्या होता है? अभी आज ही के क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था, F U R Y, fury, fury means anger, अत्यधिक क्रोध। फ्यूरियस मतलब गुस्सा वाला। तो सोलेम का क्या बनेगा answer? Serious. Next eradicate, eradicate का मतलब क्या होता है? उन्मूलन करना, जड़ मूल से समाप्त करना, ठीक है। जैसे पोलियो, पोलियो का नाम आपने सुना है, पोलियो का क्या हुआ? इरेडिकेशन, ठीक है। जैसे अभी टीबी का, टीबी समझते हैं, टीबी जो एक बीमारी है उसके इरेडिकेशन के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है, भारत सरकार काम उसके लिए कर रही है। अपरूट मतलब जड़ मूल से समाप्त कर देना, खत्म कर देना। कंडेंस, कंडेंस का मतलब क्या होता है? कोई भी लिक्विड चीज हो या कुछ और हो, बेसिकली इसका यूज हम लोग करते हैं लिक्विड के लिए, उसको और गाढ़ा बनाना, डेंस करना, ठीक है। अप्रूव, अप्रूव का मतलब स्वीकृति। मैग्नीफाई मतलब साइज में उसको बड़ा करके दिखाना, बताना, ठीक है, या बढ़ा चढ़ाकर किसी के बारे में बोलना। तो इरेडिकेट का क्या बनेगा? अपरूट बनेगा। अबॉर्ट, अबॉर्ट का मतलब होता है गिरा देना, खत्म कर देना, समाप्त कर देना, कैंसिल कर देना, सस्पेंड कर देना। हेट का मतलब क्या होता है? नफरत। बिगिन आपको पता ही है, शुरुआत करना। कंटिन्यू पता ही है, एंड पता ही है। तो अबॉर्ट का क्या बनेगा? एंड। अबॉर्ट का क्या बनेगा? एंड, खत्म करना। नेक्स्ट आगे बढ़े यहाँ से, एक्सीड, ये तो आपको पता ही है, एक्सीड मतलब किसी चीज से आगे निकल जाना। सरपास ये भी होता है किसी चीज से आगे निकल जाना। इम्प्रूव उन्नति करना। डिक्रीज पता ही है आपको, कम होना या करना। डिक्लाइन मतलब गिरना, कम होना, पतन, ठीक है। तो एक्सीड का आंसर क्या बनेगा? Surpass. Next question number 35 में चलते हैं। रिलीफ का मतलब क्या होता है? आराम। रिलीफ का मीनिंग क्या होता है? आराम, ठीक है। स्ट्रेस मतलब तनाव। एंगर गुस्सा। एड, एड का मतलब क्या होता है? मदद। जैसे यूक्रेन की मदद कर रहे हैं कौन? वेस्टर्न कंट्री वाले लोग, यूरोपियन यूनियन वाले लोग, अमेरिका और बाकी दुनिया के बहुत सारे देश, ठीक है। एड का मतलब क्या होता है? मदद। इमोशन भावना।
तो रिलीफ का क्या मिलेगा? ऐड। रिलीफ का आंसर क्या होगा? ऐड होगा, ठीक है। इनक्लेमेंट क्या होता है भाई? तो इनक्लेमेंट क्या होता है? इनक्लेमेंट होता है अनप्लेजेंट चीजें। इनक्लेमेंट क्या होता है? अनप्लेजेंट चीजें, अनप्लेजेंट चीजें, ठीक है। क्या होता है? इनक्लेमेंट का मतलब होता है अनप्लेजेंट चीजें। इनक्लेमेंट का और दूसरा मीनिंग होता है, और दूसरा इसका मीनिंग होता है स्ट्रॉन्ग, कठोर, निर्दयी, बेदर्द, ठीक है, ठीक है। तो अब इसका चलते हैं ऑप्शन की तरफ। डिग्निफाइड मतलब रेपुटेड पर्सन, ठीक है, रेपुटेड। वंडरफुल बहुत बढ़िया। स्टॉर्मी, स्टॉर्मी का मतलब तूफानी, जोरदार। प्लेजेंट, प्लेजेंट का मतलब होता है आकर्षक, सुहावना, ठीक है। तो इनक्लेमेंट का प्लेजेंट तो हो जाएगा अपोजिट। अब इसका synonyms करना था तो synonyms क्या बनेगा? स्टॉर्मी, क्योंकि गुस्से में इंसान कैसा होगा? मजबूत होगा, ठीक है, आक्रामक होगा। तो इसका एक ही ऑप्शन बचा, option number B stormy. Next यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले में चलते हैं कॉन्टामिनेट। कॉन्टामिनेट क्या होता है भाई? प्रदूषित करना। जैसे टाइफाइड बीमारी हम लोगों को होती है कॉन्टामिनेटेड वाटर के कारण। कॉन्टामिनेटेड वाटर हो, फूड हो, तो कोई भी प्रदूषित चीज़ जब हम लोग खाते हैं उसी के कारण से हम लोगों को क्या होता है? टाइफाइड होता है, ठीक है। तो साफ सुथरा जल हो, उसमें आप गंदा पानी मिला दीजिए, वो कैसा हो जाएगा? कॉन्टामिनेटेड, ठीक है। सैंक्टिफाई क्या होता है? किसी चीज़ को पवित्र करना या बनाना। प्यूरिफाई किसी चीज़ को फिल्टर करके शुद्ध बनाना, विशुद्ध करना। क्लेंस मतलब साफ करना, पोल्यूट मतलब प्रदूषित करना। तो इसका synonyms क्या बना? कॉन्टामिनेट का बनेगा पोल्यूट, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए सबसिक्वेंट। सबसिक्वेंट क्या होता है? उसके बाद वाला, ठीक है। कोई घटना होती है, उस घटना के बाद उसका जो इम्पैक्ट होता है वो कैसा है? सबसिक्वेंट, ठीक है। कंजिक्यूटिव क्या होता है? क्रमशः, ग्रेजुअल, ठीक है, लगातार। एंटीसीडेंट क्या होता है? पहले आने वाला। क्या होता है? पहले आने वाला। इसको हम लोगों ने पढ़ा था रिलेटिव प्रोनाउन में भी, ठीक है। नेक्स्ट प्रीसीडिंग क्या होता है भाई? पहले वाला, ठीक है, प्रीसीडिंग पहले वाला। और दूसरा भी इसका मीनिंग होता है किसी एक घटना जो होती है उसके बाद वाला, ठीक है। प्रायर मतलब एकदम पहले वाला, ठीक है। तो इसका आंसर क्या बनेगा? सबसिक्वेंट प्रीसीडिंग, ठीक है। नेक्स्ट अडेक्वेट क्या होता है? पर्याप्त। अडेक्वेट क्या होता है? पर्याप्त होता है, ठीक है। यह है मीगर। मीगर मतलब कम, इनेप्ट मतलब अयोग्य, इनेप्ट अयोग्य, सफिशियंट पर्याप्त, अनफिट ये भी अयोग्य, ठीक है। तो इसका आंसर क्या बनेगा? अडेक्वेट का आंसर करना है हम लोगों को, आंसर बनेगा सफिशियंट। क्या बनेगा? सफिशियंट। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। ट्रैंक्विल का मतलब क्या होता है? शांत, जैसे ठहरे हुए पानी, शांत पानी, ठीक है।
नर्वस, आपको पता ही है नर्वस मतलब कंफ्यूज, काम शांत, एजिटेटेड आंदोलित, वाइल्ड मतलब होता है जंगली, ठीक है। तो ट्रैंक्विल का क्या बनेगा? काम बनेगा। फैसिनेटिंग आकर्षक, ठीक है, attractive. Option number A appealing, appeal करना मतलब नहीं कहते हम लोग कि इसका जो पर्सनालिटी अपीलिंग है, डैशिंग पर्सनालिटी है, मतलब आकर्षक। स्टूपिड मूर्ख, बोरिंग, बोर, बोरिंग मतलब उबाऊ, टायरिंग थकाने वाला। तो आंसर क्या बनेगा? क्वेश्चन नंबर 41 का आंसर होगा अपीलिंग। नेक्स्ट चलते हैं आगे, कंडेम निंदा करना। तो ये देखिए यहाँ भी कंडेम और यहाँ एक कमेंट। कमेंट का मीनिंग होता है प्रशंसा करना, टू प्रेज। कॉम्प्लीमेंट ये भी होता है प्रशंसात्मक, प्रशंसा करना। डिनॉन्स मतलब किसी को हतोत्साहित करना, उसकी निंदा करना, डिसअपॉइंट करना, फ्रस्ट्रेट करना, बोर करना। अप्रूव सहमति, अप्रूवल, एक्सेप्टेंस, ठीक है। तो कंडेम का क्या बनेगा? कंडेम का बनेगा डिनॉन्स। कंडेम का क्या बनेगा? Denounce, option number B. Next engulf. Engulf क्या होता है भाई? तो एनगल्फ होता है पूरी तरीके से किसी चीज को डुबा देना, निमग्न करना। निमग्न मतलब पानी वाले केस में, ठीक है, पानी से, जैसे फ्लड आता है, बाढ़ आता है, तो हम लोग का जो लैंड होता है, लो लैंड जो होता है, जहाँ पे नीचे वाले एरिया जो होते हैं वो पानी से पूरी तरीके से क्या होते हैं, भर जाते हैं, डूब जाते हैं, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं एनगल्फ, ठीक है। अनकवर, कवर माने ढकना, अनकवर मतलब नहीं ढकना, ढके हुई चीज़ों को हटा देना, ठीक है, मतलब उजागर करना। ड्राई मतलब सूखना या सूखा। नेग्लेक्ट नज़रअंदाज करना। इनंडेट, इनंडेट का यूज भी करते हैं लिक्विड के सेंस में, फ्लड वगैरह का जो पानी आता है पूरे एरिया को जब डुबो लेता है तो उसके लिए भी हम लोग यूज करते हैं इनंडेट। तो इनंडेट और एनगल्फ इन दोनों का मीनिंग क्या हो गया? सेम हो गया। अफेंड, अफेंड का मतलब होता है किसी को ह्यूमिलिएट करना, डिसग्रेसफुल बनाना, मतलब किसी को अपमानित करना, नीचा दिखाना। एनॉय मतलब गुस्सा, एडम का मतलब सहायता, अस्वेज का मतलब होता है शांत करना, पेसिफाई करना, काम करना, टू काम डाउन। असिस्ट मतलब सहयोग करना, ठीक है। अब चलिए तो इसका आंसर क्या बनेगा? अफेंड का आंसर क्या बनेगा? अन्वय। अफेंड का अन्वय। आप किसी को बेइज्जती कीजिएगा, किसी को नीचा दिखाइएगा तो उसको क्या होगा? गुस्सा आएगा। तो ये दोनों एक दूसरे के क्या बने? synonyms बने। पार्सिमोनी से बनता है एक पार्सिमोनियस, बहुत बार पूछा गया ये वर्ड आपके SSC एग्जाम में, न जाने कितनी बार ये रिपीट किया गया, कभी CGL में, कभी एमटीएस में, कभी स्टेनो में। CGL में भी आप देखिएगा और C H S, C H S L में भी आप देखिएगा, न जाने कितनी बार ये रिपीट हुआ।
तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। पार्सिमोनी या पार्सिमोनियस दोनों का मतलब होता है बहुत ही कंजूस, जो एकदम कम खर्च करता हो। माने एक होता है नॉर्मल खर्च करने वाला, एक होता है फालतू खर्च करने वाला, एक होता है कि ठीक है हम नॉर्मल में भी थोड़ा बहुत बचाएंगे, और ये लोग ऐसे होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा बचाते हैं, ठीक है। मतलब इनका ऐसा मोटिव होता है कि खर्च हो ही नहीं, ऐसा। जेनरसिटी मतलब उदारता, ठीक है, किसी चीज़ में दया दिखाने में या धन के देने में, पैसे के लेन देन में जेनरस, ठीक है। रेडीनेस मतलब तैयार, ठीक है। फ्रूगल, फ्रूगल होता है वही व्यक्ति जो एकदम कम खर्च करता हो, एकदम नाम मात्र का खर्च करने वाला हो, पार्सिमोनियस टाइप से। बाउंटी का मतलब होता है गिफ्ट, बाउंटी का मतलब क्या होता है? गिफ्ट, ठीक है। तो अब इसका आंसर क्या बनेगा? पार्सिमोनियस का बन जाएगा फ्रूगल, ठीक है। नेक्स्ट यहां से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं आगे, कुछ और चीजों को हम लोग सीखते हैं। अपरेंट, अपरेंट क्या होता है भाई? तो अपरेंट होता है जो पारदर्शी हो, स्पष्ट हो, क्लियर हो, वो है अपरेंट। ऑब्वियस, इसका मीनिंग भी होता है स्पष्ट, क्लियर। डुबियस, संदेहास्पद, जो क्लियर नहीं हो, जिसके विचार क्लियर नहीं। डाउटफुल, संदेहपूर्ण, तो डुबियस और डाउटफुल दोनों एक दूसरे के synonyms हो गए। ऑब्स्क्योर मतलब अस्पष्ट, नॉट क्लियर, नॉट क्लियर, जो अस्पष्ट नहीं हो, जो ओपन नहीं हो। तो अपरेंट का क्या बनेगा? ऑब्वियस। नेक्स्ट ये है फेटिक। फेटिक का मतलब क्या होता है? एक्सट्रीम थकान, बहुत ज्यादा थकावट। लाइवलीनेस क्या होता है भाई? एकदम energetic, full of energy. Next earnestness क्या होता है? ऑनेस्टी, अर्नेस्टनेस ऑनेस्टी। ये है वियरीनेस। वियरीनेस क्या होता है भाई? ये भी होता है थकान। क्या होता है? टायरसम, थकावट। फ्रेशनेस, तरोताजा, माने फुल ऑफ एनर्जी। तो फेटिक का आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा वियरीनेस, ठीक है। रिडंडेंट क्या होता है भाई? रिडंडेंट होता है सुपरफ्लुअस, अननेसेसरी, जिसकी आवश्यकता नहीं हो, फालतू, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम लोग अगर वर्किंग में हैं तो आपको सेवन शर्ट्स अगर आपके पास हो, सात कमीजें दी आपके पास हो तो इनफ है, ठीक है। लेकिन सेवन हो इसके बावजूद आपको लगता है कि नहीं कुछ और लेना चाहिए, ठीक है, ठीक है भाई, तो फोर्टीन ले लो, फिफ्टीन ले लो, फिफ्टीन भी ले लिए, नहीं कुछ और चाहिए, थर्टी ले लो, नहीं कुछ और चाहिए, मतलब अब क्या हो रहा है? रिडंडेंट हो रहा है, फालतू का एक्स्ट्रावेगेंट हम लोग होते जा रहे हैं, ठीक है। रिडंडेंट होता है सुपरफ्लुअस, ठीक है। अनइंटरेस्टेड, अरुचिपूर्ण, जिसमें रुचि नहीं हो। अनपैरेलल्ड, अनपैरेलल्ड होता है अनमैच्ड, पैरेलल मतलब होता है मैच्ड। जैसे पैरेलल लाइंस आपने पढ़ा है, दो समानांतर रेखाएं होती है तो दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होता है सभी जगहों पे सेम होता है, मतलब दोनों मैच कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये अनपैरेलल, अनमैच्ड, जिसका जोड़ा नहीं मिले, जिसका काट नहीं मिले। अनसुटेबल, अनसुटेबल आप समझते हैं, अननेसेसरी, फालतू, ठीक है। तो अब रिडंडेंट का आंसर क्या बनेगा? अननेसेसरी।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ट्रिवियल साधारण, तुच्छ, महत्वहीन। सुपरफिशियल, सुपरफिशियल का मतलब होता है छिछला, ठीक है, जो बहुत गहरा नहीं हो, जिसमें बहुत रहस्य नहीं हो, जिसमें बहुत सिंसियरिटी नहीं हो, बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं हो, दैट इज कॉल्ड सुपरफिशियल। ये मीनिंगफुल सार्थक, वार्म गर्म, हल्का गर्म, एसेंशियल आवश्यक। तो अब ट्रिवियल का आंसर क्या बनेगा? Superficial, trivial superficial. Next scanty, scanty क्या होता है भाई? स्कैंटी होता है कम, मीगर, जो बहुत कम हो, अल्प हो। प्लेंटीफुल पर्याप्त, अडेक्वेट पर्याप्त, इनफ पर्याप्त, मीगर मतलब बहुत ही कम। तो आंसर क्या बना स्कैंटी का? मीगर। कॉम्प्लासेंट क्या होता है भाई? कॉम्प्लासेंट का मतलब होता है शांत। अब कोई व्यक्ति शांत कब होगा? जब वो खुद से आत्मसंतुष्ट होगा। तो कॉम्प्लासेंट का मतलब होता है शांत, आत्मनिर्भर, आत्मसंतुष्ट, सेल्फ सेटिस्फाइड, ठीक है। अब आ जाइए डिसकंटेंट। कंटेंट का मतलब होता है संतुष्ट, डिसकंटेंट मतलब असंतुष्ट। अग्रेसिव आक्रामक, एमिकेबल, एमिकेबल होता है फ्रेंडली, एमिकेबल क्या होता है? फ्रेंडली। स्मग, स्मग का मीनिंग भी होता है सेल्फ सेटिस्फाइड, क्या होता है? आत्मसंतुष्ट। तो इसका synonyms क्या बनेगा? क्वेश्चन नंबर 51 का synonyms बनेगा स्मग। क्या बनेगा? स्मग। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं हम लोग कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। फ्लरिश मतलब फलना फूलना, थ्राइव उन्नति करना। लैंग्वेज सुस्त आलसी। ये देखिए श्रिवल, श्रिवल क्या है? तो श्रिवल का मीनिंग होता है सिकुड़ना, मुरझाना, सूखना, ठीक है। जैसे कोई पेड़ पौधा होता है श्रिवल कर जाता है, ठीक है, श्रिंक कर जाता है उसका पत्ता, मतलब क्या अब वो मर रहा है, सूख रहा है। वीदर, वीदर का मतलब ये होता है सूखना। जैसे छुई मुई का नाम आपने सुना है, तो आप जैसे उसको छूते हैं उसके पत्तों को, वो क्या होता है? सिकुड़ जाता है। क्या कर गया? वीदर, सिकुड़ना, सूखना, मुरझाना। थ्राइव, थ्राइव का मतलब भी होता है उन्नति करना। तो देखिए थ्राइव अभी आया था, फ्लरिश में भी थोड़ी देर पहले आया था। अब देखिए वहाँ पे क्वेश्चन आपने देखा होगा तो वहाँ पे क्वेश्चन में यहाँ पे थ्राइव लिखा हुआ था, ठीक है, और फ्लरिश की जगह प्रॉस्पर लिखा हुआ था। देखिए ये थ्राइव यहाँ पे रिपीट कर गया। इसी तरीके से वर्ड आपको रिपीट होते हुए नजर आते हैं। तो केवल आज ही के क्लास में आप देखेंगे न जाने कितने वर्ड रिपीट कर जाते हैं, ठीक है। इन द सेम वे इसी तरीके से जब आप इसको याद करेंगे, जैसा कि हमने आपको आज के वीडियो में इनिशियल में बताया, तो आप देखेंगे कि वर्ड इतने ज़्यादा रिपीट करते हैं कि आपके यदि जितने भी वर्ड होंगे तो कुल मिला के वो कम से कम वन फोर्थ तक आ जाते हैं। कितने आ जाते हैं? वन फोर्थ तक वो घट के आ जाते हैं, ठीक है। जब आप याद करना शुरू करेंगे तो पीछे से रिवाइज करते हुए, ये नहीं कि आगे आप याद करते चलेंगे और पीछे वाला आप रिवाइज नहीं करेंगे, फिर भूल जाएंगे, फिर उसको भी रटना पड़ेगा, तो आपका वर्ड कभी खत्म ही नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे परपिचुएट। परपिचुएट क्या होता है? परसिस्ट, मतलब दोनों का मतलब होता है कंटिन्यू। परपिचुअल ग्रोथ भी होता है, मतलब इनसेसेंट ग्रोथ, मतलब लगातार वृद्धि, ठीक है। चलिए अब ये सीज, सीज का मतलब क्या होता है? रोक देना। प्रिवेंट, रोक देना, देखिए प्रिवेंट सीज सब रिपीट कर गया। प्रिजर्व, प्रिजर्व क्या होता है? किसी चीज़ को सुरक्षित रखना। रिलीज, किसी चीज़ को मुक्त कर देना, छोड़ देना, आज़ाद कर देना। तो अब परपिचुएट, कंटिन्यू से रिलेटेड क्या बनेगा? प्रिजर्व, ठीक है। प्रिजर्व में भी हम लोग क्या करते हैं? चीज़ों को लगातार सुरक्षित बनाए रखते हैं। तो लगातार इसमें भी है कंटिन्यूटी और इसमें भी है कंटिन्यूटी, इस बेसिस पे ये दोनों क्या हो गया? आंसर हो गया। डिसर्न, डिसर्न क्या होता है भाई? किसी चीज़ को आइडेंटिफाई करना। क्या होता है? किसी चीज़ को आइडेंटिफाई करना, पहचानना, ठीक है। चलिए अब इसका आंसर हम लोग देखना शुरू करें। नेग्लेक्ट मतलब नज़रअंदाज करना, नकारना। डोंट, डोंट का मतलब क्या होता है? एक होता है इसका मीनिंग दुस्साहसी, ठीक है। दुस्साहसी लोग क्या करते हैं? दूसरे का शोषण करते हैं, जबरदस्ती उसको दबा के रखते हैं, ठीक है, दबा के उसको कंट्रोल करते हैं। जैसे अंग्रेजों ने क्या किया था, भारत में स्वाधीनता संग्राम बहुत सारे चले, ठीक है, बहुत सारे आंदोलन हुए फ्रीडम के लिए, और अंग्रेजों ने क्या किया? उसको दबा दिया। क्या किया? डोंट किया, जबरदस्ती उसको दबा दिया। डिसरिगार्ड मतलब किसी का अनादर करना। परसीव मतलब किसी चीज को सीखना, जानना, समझना। तो डिसर्न से रिलेटेड एक ही वर्ड है परसीव, ठीक है। नेक्स्ट चलिए कुछ और वर्ड हम लोग यहाँ पे सीखते हैं। इनिमिकल क्या होता है भाई? तो इनिमिकल के मीनिंग की तरफ हम लोग बाद में चलते हैं, पहले इसको हम लोग सीखते हैं। कॉम्परेबल, कॉम्पेयर करना, तुलनात्मक। हॉस्टाइल, शत्रुता, ठीक है। ये देखिए हॉस्टाइल, हॉस्टिलिटी, ये भी अभी थोड़ी देर पहले रिपीट किया था। इन्फ्लुएंशियल मतलब प्रभावी। डिलिबरेट मतलब जानबूझकर, इंटेंशनल। इनिमिकल का मीनिंग क्या होता है? इनिमिकल का मतलब होता है एंटागोनिस्टिक, अपोनेंट मतलब विरोधी, ठीक है, उल्टी बात करने वाला, उल्टा विचारधारा रखने वाला, दोनों एक दूसरे का विरोधी। जैसे इंडिया और पाकिस्तान दोनों कैसे एक दूसरे के विरोधी, रसिया और अमेरिका क्या है, दोनों एक दूसरे के विरोधी, both are inimical to each other, ठीक है। नेक्स्ट वेनरेबल क्या होता है? तो इसका क्वेश्चन नंबर 55 का आंसर क्या बनेगा? इसका आंसर बनेगा हॉस्टाइल, ठीक है। वेनरेबल क्या होता है भाई? तो वेनरेबल फिर वही बात है, डिफरेंस, रेवरेंस, श्रद्धा, सम्मान, आदर, ठीक है। आ जाइए रिलायबल, रिलायबल मतलब विश्वसनीय। एस्टीम, एस्टीम का मतलब आदर, सत्कार, सम्मान, रिस्पेक्ट। वैल्यूएबल कीमती। रिडीम्ड, रिडीम का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि यदि आपने कहीं कोई गलती किया है, आपने उस गलती को पहचाना, अब उसके भरपाई के लिए आप कोई स्टेप लेने जा रहे हैं, वो है रिडीम, मतलब उसकी भरपाई करना, ठीक है, गलती का पश्चाताप करना। तो वेनरेबल का क्या बनेगा? एस्टीम। इनसेसेंट, ये भी वही होता है, इनसेसेंट लगातार, परपिचुअल, परसिस्टेंट। इनसेसेंट जैसे बारिश होती है, बार, आ, बारिश के मौसम में जब बारिश होती है, कई बार ऐसा बारिश होता है कि लगातार बारिश होता ही रहता है, दो चार दिनों तक छूटता ही नहीं है, ठीक है, दो चार घंटे तक भी हो रहा है तो हम लोग कहते हैं कि चार घंटे से लगातार बारिश हो रही है, इनसेसेंट, ठीक है, उसके लिए यूज करते हैं। परसिस्टेंट, फिर वही बात, लगातार बिना रुके।
इनकॉन्स्टेंट, कांस्टेंट मतलब स्थिर, इनकॉन्स्टेंट मतलब अस्थिर, मतलब फ्लक्चुएट करता है, जो बार बार चेंज करता है। ट्रांजिएंट, ट्रांजिएंट क्या होता है भाई? तो ट्रांजिएंट क्षणिक, बार बार बदलने वाला, थोड़े थोड़े समय में बदलने वाला। इंटरमिटेंट क्या होता है? रुक रुक कर, जैसे बारिश कभी कभी होता है ना, रुक रुक कर, इंटरमिटेंट, ठीक है। तो इसका आंसर क्या बनेगा? इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए बनेगा, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और कुछ और क्वेश्चन को हम लोग चलते चलते लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए फेटिंग, फेटिंग क्या होता है? थकान। फेटिंग भी देखिए शायद रिपीट कर गया। लाइवलीनेस, एकदम फुल ऑफ एनर्जी, जीवंत। फ्रेशनेस, तरोताजा। यहाँ पे देखिए वियरीनेस, थकावट। ब्राइटनेस, चमक। आंसर क्या बनेगा फेटिंग का? वियरीनेस। सैंक्शन क्या होता है भाई? तो अभी हाल फिलहाल में आप सुने होंगे कि, अ, नाटो, अमेरिका और ऐसे बहुत सारे देशों ने रसिया पे क्या कर दिया? सैंक्शन। सैंक्शन का दो मीनिंग होता है। सैंक्शन का एक मीनिंग होता है अप्रूवल, दूसरा मीनिंग होता है एक ऑफिशियल किसी पे बैन लगा देना, किसी के एक्टिविटी को रोकने के लिए उस पे पेनाल्टी इम्पोज करना, ठीक है। दो मीनिंग इसके होते हैं। <clears throat> डिनाइल क्या होता है भाई? किसी चीज़ से इनकार करना, डिनाई से बना डिनाइल। अप्रूवल सहमति। ग्रेस कृपा, मर्सी एक ही चीज़ है, मर्सी का मतलब भी वही है, ठीक है, इच्छा। तो सैंक्शन का मीनिंग क्या होगा? Approval, sanction approval. जेपार्डी देखिए ये भी न जाने कितनी बार आपके SSC एग्जाम में रिपीट किया। जेपार्डी का मीनिंग क्या होता है? To put in danger. Jeopardy to put in danger, खतरे में डालना। प्रमोशन मतलब किसी का क्या करना? प्रमोशन करना, उन्नति करना। <clears throat> पेरिल, पेरिल का मतलब भी वही है, पेरिल का मतलब भी होता है टू पुट इन डेंजर, ठीक है, खतरे में डालना। प्रिवेंशन रोक, प्रोटेक्शन सुरक्षा। तो जेपार्डी का आंसर क्या बनेगा? जेपार्डी का आंसर बनेगा पेरिल। जेपार्डी का क्या बनेगा? पेरिल, ठीक है। तो आज के अपने इस क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे कंक्लूड करते हैं। मिलते हैं हम लोग फिर अगले क्लास में नए वोकैब के साथ, ठीक है। तो वोकैब का क्लास अभी आपका कंटिन्यू रहेगा। <clears throat> तो अगले वीडियो में हम लोग मिलते हैं फिर से कुछ और नए वोकैब के साथ। तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।